कुछ लोग अपनी पुरानी Apache one sixty two B को नई दो हज़ार बाईस मॉडल Apache one sixty two B में बदलना चाहते हैं और इसलिए वो मुझसे सवाल पूछते हैं कि भाई क्या हमारी पुरानी अपाचे में नई वाली दो हज़ार बाईस मॉडल वाली एल ई डी लाइट लग जाएगी या फिर उसमें फुली digital meter लग जाएगा या फिर नहीं लग जाएगा। और अगर मैं इस सवाल का उनको वहाँ पर कमेंट सेक्शन में हाँ या ना में जवाब देता हूँ तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि किसी भी चीज़ को मैं काफ़ी विस्तार से बताना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे ऊपर काफ़ी जिम्मेदारी है। आप जानते हैं कि मेरे लगभग दो मिलियन सब्सक्राइबर होने वाले हैं और अगर मान लीजिए मैंने वहाँ कमेंट में कह दिया कि हाँ भाई लग जाएगा और आप गए, जैसे शोरूम पर गए या फिर किसी सर्विस सेंटर पर गए और वहाँ आपने कहा लगाओ भाई, इतने बड़े यूट्यूबर ने कहा है, और वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी बातें बताई, बहुत ज़्यादा खर्चा बताया और आपने नहीं लगवाया, तो आप आकर यही कहोगे कि यार तुम जब तुम्हें पता नहीं है तो क्यों बताते हो। और अगर मैंने कह दिया कि नहीं लगा, नहीं लगेगा, और आप गए और वहाँ पर चाहे पचास हज़ार एक लाख रुपए भी लग जाएं और आप सब पूरा पैसा खर्च करके उसको लगवा लेंगे, तो आप ये कहेंगे कि यार जब तुम्हें नहीं पता है तो क्यों वीडियो बनाते हो, क्यों तुमने कमेंट में कह दिया कि नहीं लग पाएगा जबकि मैंने लगवा लिया। तो इसलिए आज मैं आपको विस्तार से बताऊंगा कि क्या आपकी पुरानी T V S Apache one sixty R T R में नई दो हज़ार बाईस मॉडल Apache R T R की हेडलाइट, बैकलाइट या फिर मीटर लग पाएगा या नहीं लग पाएगा, कितने का खर्चा आएगा और कब तक लग जाएगा, ये सारी बातें मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। और मैं इस चीज़ को आपको ज़्यादा अच्छी तरीके से बता सकता हूं क्योंकि इसमें मेरा कोई स्वार्थ नहीं छिपा हुआ। जैसे कि अगर आप लगवाते हैं तो कोई, जैसे मेरी कोई दुकान नहीं है, मेरा कोई सर्विस सेंटर ऐसा नहीं है कि जहां जहां से आप सामान खरीदेंगे या फिर उसको लगवाएंगे तो मैं उसमें बहुत ज़्यादा पैसा कमा लूँगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। मुझे सिर्फ इतना ही स्वार्थ है कि आप हमारी वीडियो को देखेंगे, उस पर एड चलेगा तभी दो पैसे मिलेंगे। इसके अलावा जैसे आप मुझे लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे तो इससे हमारा चैनल और ग्रो करेगा। और इसके अलावा एक स्वार्थ और है कि जैसे अगर आप ये हमारा एम टू are shampoo, ये हमारा खुद का प्रोडक्ट है, या फिर ये M two R plus premium polish, या फिर हमारा आप microfiber cloth खरीदेंगे तो ही हमारा फ़ायदा होगा। तो इसलिए मैं आपको स्वार्थ रहित बिल्कुल स्वच्छ, सुंदर और जेन्युइन जानकारी देने जा जा रहा हूँ। अब सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूँ कि जैसे मैंने, हाँ वो तो मैंने पहले ही बता दिया भाई अगर मैं वहाँ पर जवाब देता हूँ। अब हम सीधा ये आते हैं कि भाई कैसे लगेगा और कितने में लगेगा। अब देखिए दोस्तों, इसमें दो तरीके होते हैं। एक तो होता है जुगाड़ वाला तरीका कि क्या आप जुगाड़ से लगवाना चाहते हैं, या फिर इसमें दूसरा तरीका होता है जेन्युइन, जैसे कि बिल्कुल नई दो हज़ार बाईस मॉडल अपाचे आई है, सेम टू सेम वही Bike आपकी बन जाएगी। कैसे, अब मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए जुगाड़ की हम बात करते हैं। अब मान लीजिए आपके पास स्प्लेंडर Bike है और आपको पसंद आ गई, जैसे आर वन फाइव पसंद आ गई, और आपने आर वन फाइव की हेडलाइट और उसका मीटर सब कुछ मंगवा लिया और अपनी स्प्लेंडर में लगवा दिया। तो फिर इससे क्या हुआ कि मतलब आपकी बेइज्जती तो होनी होनी है, क्योंकि लोग सोचेंगे कि भाई स्प्लेंडर में इस बंदे के पास जैसे आर वन फाइव खरीदने के पैसे नहीं थे और इसने वही आर वन फाइव वाला मीटर उटर सब लगवा दिया, तो इससे आपका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। उसी हिसाब से अगर जैसे आपके पास पुरानी Apache one sixty two B है और आप उसमें सिर्फ नई वाली का मीटर मान लीजिए दो हज़ार पच्चीस सौ रुपये में खरीद कर ले आते हैं और उसमें वो रख देते हैं, तो इससे आपका कोई बेनिफिट होगा? क्योंकि वो चलेगा नहीं मेरे भाई। तो इसलिए अब जानते हैं जेन्युइन तरीका कि जेन्युइन तरीका क्या है जिससे आपकी Bike में लगेगा। तो देखिए मैंने अपनी वीडियो में बताया हुआ है कि नई हेडलाइट है, नया वाइजर है, हेडलाइट स्टे नया है, मीटर नया है और मीटर की कवर नई है। तो अगर आप नया मीटर लगाते हैं तो उसमें जो कवर लगी हुई है वो नहीं लगेगी, तो आपका आगे से मीटर खाली खाली सा दिखेगा, कोई भी देखेगा तो आपके ऊपर हंसेगा। तो इसलिए अगर मीटर लगेगा उसमें तो आगे का पूरा वो कवर के साथ लगेगा। अब मान लीजिए आप जैसे आपके पास पैसे नहीं है तो हेडलाइट और वाइजर वही रहने दीजिए, उसमें कवर जो नई आई है उसको खरीद कर लाइए और वो फिट तो होगी नहीं, इसलिए उसको काट काट के लगाना होगा, ये तो लग जाएगा। लेकिन अगर आप जैसे हेडलाइट, वाइजर, मीटर ये पूरा ही चेंज करवाना चाहते हैं तो फिर इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करना होगा, लगभग हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये के। अभी मैं देखो कंफर्म प्राइस नहीं बता रहा हूँ क्योंकि अभी ना तो हमारे यहाँ आई है ना तो मुझे पता है, लेकिन जो पुरानी वाली थी उसके आधार पर बता रहा हूँ कि आपको हेडलाइट और वाइजर लगभग पंद्रह सौ से दो हज़ार रुपये के बीच में मिलेंगे और वहीं मीटर लगभग पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। और हेडलाइट स्टे को मिला लें तो वो लगभग आप मान के चलिए कि साढ़े चार हज़ार, मतलब पैंतालीस सौ, फोर्टी फाइव थाउजेंड आपको पैंतालीस हज़ार हो गए ना, पैंतालीस सौ रुपये जो है आपको लगभग खर्च करने पड़ेंगे आगे। लेकिन अगर बात यहीं पर बनती तो कुछ और बात थी, इसलिए अब आगे सुनिए। मीटर में आप जानते हैं कि उसमें रेन, अर्बन और स्पोर्ट मोड आए हुए हैं। तो अगर आप कनेक्शन कैसे करवाओगे, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि उसमें वायरिंग भी नई आई हुई है। और आपको मैंने बताया हुआ कि हेड हैंडल पे जो सेल्फ वाली स्विच है जिसमें मोड लगा हुआ है वो स्विच भी नहीं आई है, तो आपको वायरिंग भी चेंज करानी पड़ेगी। अगर आप प्रॉपर तरीके से चलाना चाहते हो तो आपको वायरिंग और वो राइड मोड वाली स्विच लगानी पड़ेगी। अब क्या इससे चल जाएगा? इससे हो सकता है कि आपका चल सकता है, लेकिन राइड मोड काम नहीं करेंगे। अब उसका कारण भी आप सुन लो, क्योंकि जैसे राइड मोड जो आते हैं ऐसा थोड़ी ना कि मुंह उठा के लगा दिया और राइड मोड हो गया। उसमें बाकायदा मैंने बताया हुआ कि इस मोड में इतनी पावर मिलती है, इसका मतलब उसकी पावर को उसके ई सी यू से कंट्रोल किया जा रहा है। मतलब कि उसके ई सी यू से ही जो पेट्रोल सप्लाई, आप जैसे क्या उसका जो ई सी यू है या उसमें कोई ऐसा पार्ट तो लगा नहीं कि जाके क्रैंक को ऐसे पकड़ लेता है कि घूमने नहीं दूंगा, अब तेरे को कम पावर दूंगा, ऐसा तो नहीं होगा ना। उसके ई सी यू को ऐसा डिजाइन किया गया है कि जब आप रेन, अर्बन और स्पोर्ट मोड लगाते हैं तो वहाँ पर पेट्रोल और करंट की सप्लाई में थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है, जिससे उसमें ये रेन, अर्बन और स्पोर्ट मोड काम करते हैं। तो आपको ई सी you change कराना पड़ेगा। तो लगभग अगर आप हंसेंगे लगभग आपका पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये खर्च, पंद्रह से बीस हज़ार भी हो सकता है, इतना प्रॉपर तरीके से खर्चा आपका हो जाएगा। और मुझे नहीं लगता है कि आपको अपनी पुरानी T V S Apache R T R में प्रॉपर तरीके से चलाने के लिए पंद्रह से बीस हज़ार रुपये खर्च करना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आपकी Bike एक साल पुरानी है उसको बेच डालो और उसमें जो ये पंद्रह हज़ार लगाओगे वो आप फिर उसको बेच के उसी डाउन पेमेंट में आप दूसरी खरीदो। ये मेरी सलाह है। मुझे मैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जाके खरीद लो, आप कुछ भी खरीदो, ये तो आप जानते हो कि आप बिल्कुल आज़ाद हो, आप इंडिपेंडेंट हो, आप उसको कर सकते हैं। लेकिन अब मैंने आपको जेन्युइन तरीका बताया, लगभग आपके पंद्रह से बीस हज़ार रुपये लग जाएंगे और उसमें भसड़ बहुत ज़्यादा हो जाएगी। इसलिए अगर आपके पास कोई ऑप्शन है जुगाड़ से लगाने का तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप मीटर ही लगवाना चाहते हैं तो मीटर लगवाइए, ऊपर वाली कवर लाइए, उसको कटवा दीजिए और उसमें मीटर लगवा दीजिए, आपका मीटर चलेगा लेकिन रेन अर्बन मोड काम नहीं करेगा। और आपको इससे संतुष्टि है तो आपको लगवा लेना चाहिए। और अगर आप जैसे हेडलाइट वाइजर ये चल चला लगाना चाहते हैं तो भैया रेगुलेटर वेगुलेटर कुछ चेंज आप करवाएंगे नहीं तो उसकी हेडलाइट वेडलाइट फ्यूज हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। तो जुगाड़ से अगर आपको लगवाना है तो हेडलाइट लगा के वो ए सी डी सी कन्वर्ट कर देंगे मैकेनिक। अगर आप जुगाड़ से लगवाना चाहेंगे मीटर तब भी आपका चार पाँच हज़ार रुपये तो मतलब पाँच हज़ार रुपये तो आपका लग ही जाएगा, लेकिन वो जुगाड़ से होगा, आपको मज़ा नहीं आएगा। आने वाले दिनों में उसकी वायरिंग ढील होगी, कभी मीटर नहीं चलेगा, कभी हेडलाइट नहीं चलेगी, कभी कुछ नहीं होगा, मतलब आपको परेशान होना ही होना है, इसमें कोई शक नहीं है दोस्तों। तो अब आप बताएं कि क्या आप इसमें लगवाना चाहेंगे या फिर नहीं लगवाना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और लास्ट में एक बार मैं फिर से प्रमोशन कर दूं, ये एम टू are shampoo है, आप इसको लगाएं अपनी Bike स्कूटर कार पर। और ये M two R plus premium polish है, microfiber cloth की फ़ोटो है। और आप ये सभी चीज़ें मीशो फ्लिपकार्ट अमेजन पर मिल रहे हैं, आप इनको मीशो पर खरीदेंगे तो आपका ज़्यादा फ़ायदा होगा, इसलिए आप इनको ज़रूर खरीदें दोस्तों। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। और दो तीन चीज़ें और रह गई हैं उसको भी बता दूं। जैसे ब्लूटूथ वाली अगर आप लगवाएंगे तो फिर जैसे उसमें गियर पोजीशन इंडिकेटर आएगा तो वो जहाँ पर वो उसकी न्यूट्रल की स्विच होती है वो भी चेंज करवाना पड़ेगा, तो ये बहुत लंबा खर्चा हो जाएगा दोस्तों। तो इसलिए मेरी सलाह है कि आप ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अगर आपके पास पैसे हो जाएं तो आप नई खरीद लें, उसमें जुगाड़ से न करवाएं। लेकिन अगर आपको जुगाड़ करवाना है तो बहुत सारे मार्केट में आपका जुगाड़ हो जाएगा, आप उसको करवा सकते हैं। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।